तो आज मैं दखाऊंगी ए टिको मा का प्लांट जो पहली बार फ्लावरिंग किया है यह प्लांट में मई के महिने में लगाई थी और अब जाकर फ्लावरिंग किया है कारवा चौथ के दिन इसमें फ्लावर किला है तो यह मेरे लिए गिफ्ट से कम नहीं है जब मैं सुबह उठके आई तो इसका फूल खिला हुआ था और देखके मुझे बहुत अच्छा लगा और इसमें खुसबूल भी बहुत अच्छा है आप देख सकते हैं और भी कलिया आई है इसमें और यह बेल नुमा प्लांट है थोड़ा बेल भी बन रहा है इसमें इसमें मेरे रसी में बांध दिया है तक इधर उदर ना जोती है मेरी बालकनी छोटी सी है उसमें बहुत सारे हमने फुलो के कौदे लगा रखे है जो सब में फ्लावरिंग थोड़ा-थोड़ा होता ही रहता है इससों सपोर्ट देना जल्दी बहुत तेजी से बढ़ रहा था यह अब देख सकते हैं बहुत बढ़ा हो गया है कि फुल जग खिल जाएगा इसमें फुरी तरह से तुम्हें कट कर देंगे बर से फार देशी वाला है इसमें तो कम फ्लावरिंग हुआ है आज यह गुद्रहल गुद्रहल में अभी एक फुल खिला है आज यह जुद्रहल के बहुत अच्छा लगता है देखने में यह पिंग वाला इसमें भी एक फ्लावर खिला है बहुत सुन्धर है यह भी देखने में है यह बिली का वाइट वाला घर हां मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए मेरा वीडियो ऐसे ही लोग देखते हैं 70% तक लोग सब्सक्राइब भी नहीं किया है ऐसे वीडियो देखते हैं तो प्लीज ऐसे ना करें थोड़ा सा थोड़ा सा मेरा हेल्प करिए और प्लीज से सब्सक्राइब कर लिजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं लगता है तो प्लीज कर लिजिए का सब्सक्राइब आज के यही बालकनी गार्डेंग का छोटा सा अपडेट था तो वीडियो कैसा लगाओ प्लीस कमेंट करें थेंक्यू